चेर्मन सब, मैं आपके जेरिये सभी का ध्यान आकरशन करना चाहूँगा कि एक दुर्भाग्या पूर्ण गटना हुई है, काफी अन्याकारक भी है, कि महाराष्ट्र में अभी तिलाल मिन्सिपल कार्पोरेशन और मिन्सिपल्टीज का वैसे ही स्थानिय नगर निगम का, जिल्ला परिशत का, जिल्ला पंचयत का इलेक्शन है, लेकिन दुर्भाग्यावश ये सभी इसमें जो अधर बैक्वर्ट क्लासेस है, उनका प्रतितित्वा खतम किया गया है ये पहली बार ऐसा हुआ है, इसकी वज़े ऐसे है कि 2019 में सुप्रीम कोट ने महाराष्ट सरकार को कहा था कि तीन मुद्दों पर वो काम करे, पहला ये था कि पिषड़ा वर्ग आयोग OBC कमिशन बनाए और वो OBC कमिशन फॉर्म करे पहला, दूसरा इस कमिशन के जरिये एम्पेरिकल डाटा वो कलेट करे, एम्पेरिकल डाटा ये अनुभव जन्दा डाटा है, जैसे हमारा एक्जिट पॉल होता है, उसमें भी हम डाटा कलेट करते हैं और OTV पने को दिखाया जाता है, वैसे ही ये डाटा मराडा आरक्षन के वाज़ भी महाराष्ट सरकार ने इसमें जो OBC कमिशन स्थापन करना का निर्देश दिया था सुप्रेम कोट ने, वहाँ OBC कमिशन डेड़ साल तक के स्थापन नहीं हुआ, और उसके जरिये जो एम्पेरिकल डाटा कलेट करना था, वो भी काम नहीं हुआ, ये स्थापन भी पिछले पाच मैने पहले हुआ OBC कमिशन लेकिन उनको जगह भी दी नहीं गई और उसी प्रकार उनको फंड भी आवंटित नहीं किया गया, तो इसकी वज़े से दो जो उसमें सदस्य थे, उन्होंने भी उसको बहिश्कृत किया या उसका रेसिगनेशन दिया उन्होंने, ताकि उनके ख्याल में आया कि इसके लिए सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं हो रही है, OBC का आरक्षन बचा रहे है इसलिए, तो इसकी वज़े से पहली बार जो 50% से भी जादा OBC महराश्चर में हैं, उनके उपर एक अन्याय हो रहा है और राश्किय प्रतिनिदेतों हमेशा के लिए खतम हो रहा है, इ पूना, नाकपूर, मुंबई कार्परेशन, ये सभी अरंगबाद, ये सभी बड़े महानगरों का कार्परेशन के इलेक्षन हैं और 50% से भी जादा इलेक्षन के येशो सीट्स हैं, तो इसमें पूरी तरह से हमेशा के लिए 5 साल के लिए करीबन OBC आरक्षन नहीं रहेग और सरकार भी उचित, निर्देश, महाराष्ट सरकार को दे, थान्यवार